जय सिया राम दोस्तों। तो चल रहा है सावन का महीना। काफ़ी सारे लोग हैं, महिलाएं हैं, पुरुष हैं, जिनमें कुंवारी कन्याएं भी हैं, लड़के भी हैं, जो भगवान शिव की पूजा करते हैं और भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए तरह तरीके के विधि विधानों के साथ जो है भगवान शिव की पूजा करते हैं। विधि विधान के साथ उनके स्रोतों का, चालीसा का पाठ भी किया जाता है। काफ़ी सारे भगवान शिव के अष्टकों का पाठ भी करते हैं। काफ़ी सारे जो लोग हैं वो रुद्राभिषेक का भी जो है अनुष्ठान करवाते हैं सावन के महीने में। सावन के महीनों में भक्तों की जो है कतारें लगी रहती हैं भगवान शिव के मंदिर में। तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही सहस्त्र नाम के बारे में जिसके बारे में कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति प्रतिदिन सुबह उठ करके इस स्त्रोत का पाठ करता है तो ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव की असीम कृपा उस जातक पर बरसती है। तो आज हम बात करने वाले हैं शिव जी के सहस्त्रावली के बारे में, जिसमें भगवान के 1008 नामों का वर्णन है। आज हम जानेंगे इसी विषय पर कि किसने इसको लिखा था, इसका क्या महत्व होता है और सावन के महीने में विशेष तौर पर यदि कोई भी व्यक्ति इस सहस्त्रावली को प्रतिदिन रूप से पढ़ लेता है या इसका अनुष्ठान करता है तो उसको क्या-क्या लाभों की प्राप्ति हो सकती है। तो चलिए देर नहीं करते हैं, कर लेते हैं टॉपिक को स्टार्ट। दोस्तों, भगवान शिव के अनेकों नाम हैं। इनमें से महाकाल, आदिदेव, किरात, शंकर, चंद्रशेखर, जटाधारी, नागनाथ, मृत्युंजय, त्र्यंबक, महेश, विश्वेश, महारुद्र, विषधर, नीलकंठ, महाशिव, उमापति, कालभैरव, भूतनाथ, त्रिलोचन, शशिभूषण काफ़ी प्रचलित हैं। लेकिन क्या आपको ये जानते हैं कि भोलेनाथ को औघड़दानी भी कहा जाता है? औघड़ इस पूरे संसार में एक ही औघड़दानी है, जो वो हैं देवों के देव महादेव, यानी कि भगवान शिव। भोलेनाथ जब भी किसी को देते हैं तो कुछ विचार किए बिना ही दे देते हैं। वो ये नहीं सोचते कि इससे वो उसका क्या इस्तेमाल करेगा, कि उसको इसकी ज़रूरत है कि नहीं, इन सब बारों में वो विचार भी नहीं करते हैं। जो देने में किसी भी प्रकार का दान करने में कभी विचार ना करे वही औघड़दानी कहलाता है। आज के समय में कोई भी इंसान औघड़दानी नहीं है। व्यक्ति कुछ भी देता है तो पहले यही सोचता है कि कितना देना चाहिए, मेरे पास कितना बचेगा, बच्चों को कितना मिलेगा। इस पूरे संसार में एक ही औघड़दानी है तो वो है देवों के देव महादेव, यानी कि भगवान शिव शंकर। भोलेनाथ जब भी किसी को कुछ देते हैं तो छप्पड़ फाड़ कर देते हैं। इसीलिए सावन के मास में हर जो भक्त होता है भगवान शिव का, हर व्यक्ति जो होता है वो यही कोशिश करता है कि भगवान शिव को वो पूरी तरीके से जो है प्रसन्न कर सके। तो आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसी सहस्त्रावली का पाठ लेकर के आई हूँ जिसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि इस पाठ को यदि प्रतिदिन आप करते हैं एक हज़ार आठ नामों का पाठ, तो कहते हैं भगवान शिव की असीम कृपा उस जातक पर बरसती है। तो आज हम जानेंगे उसी पाठ के बारे में, उस पाठ के लाभ के बारे में। इस पाठ का नाम है शिव सहस्त्र नाम। सहस्त्र नाम का मतलब होता है कि भगवान शिव के एक हज़ार आठ नामों का जाप करना। शिव सहस्त्र नाम भगवान शिव के एक हज़ार नामों की एक पूरी सूची है, या कहिए कि एक पूरा श्लोक ही है। भगवान शिव को नकारात्मकता, सृजन और दुखों के चक्र को समाप्त करने वाला भी माना जाता है। उन्हें संहारक भी कहा जाता है और अपने भक्तों को सफलता, धन, समृद्धि, खुशी, मानसिक संतुलन और यौगिक शक्तियों का आशीर्वाद भी वो देते हैं। संसार में ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है जो भगवान शिव की पूजा करके ना पाई जा सके। जीवन में समग्र बेहतरी के लिए शिव सहस्त्रनाम पूजा सबसे ज़्यादा अति उत्तम मानी जाती है। शिव सहस्त्रनाम शिव महापुराण और लिंग पुराण तथा महाभारत जैसे कई अन्य ग्रंथों में भी पाया जाता है। शिव महापुराण के अनुसार भगवान शिव के इन हजार नामों का उच्चारण सबसे पहली बार भगवान विष्णु ने ही किया था। जब भगवान विष्णु कई प्रयासों के बाद भी राक्षसों को हराने में असमर्थ थे तो उन्होंने भगवान शिव से प्रार्थना की और उन्हें प्रसन्न करने के लिए उनके एक हज़ार नामों का जाप किया, जिससे उन्हें राक्षसों से लड़ने में के लिए सुदर्शन चक्र भगवान शिव ने प्रदान किया था। चूँकि भगवान विष्णु ने स्वयं भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए शिव सहस्त्र नाम का जाप किया था, इसीलिए इसे अविश्वसनीय रूप से शक्तिशाली और प्रभावी माना जाता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि एक हज़ार नाम के साथ साथ भगवान विष्णु ने एक हज़ार आठ कमल के पुष्पों से जो है भगवान शिव की पूजा आराधना करी थी। भगवान शिव के इन हजार नामों का जाप करने से या सुनने से व्यक्ति को शांति, खुशी, सकारात्मकता और कृतज्ञता का अनुभव होता है। यह मानसिक एकाग्रता को बढ़ाता है, व्यक्ति को संतुष्ट करता है और यह संतुष्टि और एकाग्रता हमेशा के लिए बनी रहती है। इस स्तोत्र में प्रत्येक नाम का एक अनूठा अर्थ भी होता है, क्योंकि यह भगवान शिव के विशेष गुणों को दर्शाता है जो किसी अन्य देवता के पास नहीं है। जो भी व्यक्ति पूर्ण आस्था और भक्ति के साथ शिव सहस्त्र नाम का जाप करता है तो शिव के इन नामों के सच्चे अर्थ उस व्यक्ति के समक्ष प्रकट हो जाते हैं। विशेष करके यह पूजा शिव यंत्र के साथ ही की जाती है। इसको सफलता, नौकरी और धन प्राप्ति का मंत्र भी कहा जाता है। भगवान शिव हर रोज सहस्त्र नाम का जाप करने वाले की रक्षा करते हैं। लिंग पुराण में कहा गया है कि शिव सहस्त्र नाम का जाप एक हजार अश्वमेध यज्ञ करने के बराबर भी माना जाता है। सहस्त्र नाम का प्रत्येक नाम हमेशा के लिए शांति और खुशी देता है। शिव के सहस्त्र नाम को सुनने से भी जादुई प्रभाव आपको अपने जीवन में देखने पर मिलता है, क्योंकि इन नामों का जाप करते समय इन नामों की सकारात्मकता और दिव्यता आसपास फैलती है।
जिससे व्यक्ति को आनंदमय अनुभव भी होता है। जो भी व्यक्ति हर दिन इन नामों का जाप करता है, वह असाधारण रूप से दृढ़ इच्छा शक्ति वाला व्यक्ति बन जाता है, क्योंकि उसे महादेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। शिव पूजा याम महामृत्युंजय पूजा निरंतर जप से सहस्त्र नाम में सिद्धि प्राप्त हो जाती है, अर्थात इस सहस्त्र नाम को जागृत भी किया जा सकता है। शिव के इन एक हज़ार नामों का जाप करने से हमारे आसपास महत्वपूर्ण परिवर्तन होने लग जाते हैं। यह आराम देता है और चेतना को बढ़ाएगा और व्यक्ति आध्यात्मिक रूप से भी उत्साहित होगा। सहस्त्रनाम का जाप करने से व्यक्ति का मनोवैज्ञानिक संतुलन बेहतर होता है और मस्तिष्क में कोशिकाओं और न्यूरॉन्स को अनुकूलित करके तंत्रिका तंत्र को बनाए रखता है। इन सहस्त्र नाम का जाप करने से आपको मन की शांति मिलती है और आपको इस भौतिकवादी ब्रह्मांड में जीवन में पहले कभी भी आपने अनुभव नहीं किया होगा, ऐसा अनुभव आपको अपने जीवन में देखने को भी मिलता है। महादेव का सहस्त्र नाम शरीर में जीवन शक्ति बढ़ाता है और सकारात्मक ऊर्जा भी देता है। यह मस्तिष्क की रचनात्मकता को बढ़ाए रखता है, जब से आपको खुशी मिलती है और जीवन में मन की शांति भी प्राप्त होती है, जो आजकल के ज़माने में सबसे बड़ी समस्या बन गई है मन की शांति। हम सभी जानते हैं भगवान शिव ने अपने मस्तक पर चंद्रदेव को विराजमान किया है और हम अगर हम एस्ट्रोलॉजी की बात करें तो चंद्रदेव को मन का कारक ग्रह भी माना जाता है। तो यदि आप भगवान शिव की पूजा करते हैं, निरंतर उनके नामों का जाप करते हैं, तो आपको मन की शांति ज़रूर से प्राप्त होती है। शिव सहस्त्रनाम काफ़ी सारे पुराणों में देखने को मिलता है। लिंग पुराण का जो शिव सहस्त्रनाम है उसे भगवान स्वयं श्री विष्णु द्वारा लिखा जाता है। उन्होंने इसका जाप करके सुदर्शन चक्र को प्राप्त किया था और भगवान शिव की आराधना भी की थी। हिंदू धर्म में यह माना जाता है कि भगवान शिव अपने भक्तों से बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। साथ ही जिस पर भी भगवान शिव की कृपा होती है उसके जीवन से कष्टों और भय से उसको मुक्ति मिल जाती है। वहीं शिव पुराण में भगवान शिव के सहस्त्र नाम के विशेष महत्व और उससे प्राप्त होने वाले लाभदायक फल के बारे में भी वर्णन किया गया है। भगवान शिव के सहस्त्रनाम का जाप करने से जीवन के सभी कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाती है। भगवान शिव को स्वयंभू भी कहा जाता है, जिसका अर्थ है कि वह मानव शरीर से पैदा नहीं हुए हैं। भगवान शिव का अस्तित्व आदि से अंत तक माना जाता है। मान्यता यह भी है कि जब कोई नहीं था तब भी भगवान शिव थे, इसीलिए हर चीज़ नष्ट हो जाने के बाद भी उनका अस्तित्व सदा ही रहता है। इसी कारण से उन्हें आदि देव भी कहा जाता है। भगवान शिव के सहस्त्रनाम का जाप सुबह उठकर जो भी व्यक्ति भक्ति भाव के साथ करता है उसको सभी सिद्धियों की प्राप्ति हो जाती है। यह महास्त्रोत अत्यंत कल्याणकारी भी माना जाता है। भगवान शिव का यह जाप करने से सुख समृद्धि के साथ मानसिक शांति का अनुभव भी होता है। व्यक्ति जीवन मरण से दूर होकर मोक्ष को प्राप्त करता है। यही नहीं, उस पर हमेशा भगवान शिव का आशीर्वाद बना रहता है। कालांतर में भगवान विष्णु ने ही जो है भगवान शिव के 1008 नामों की रचना की थी। भगवान विष्णु जैसे ही भगवान शिव के एक नाम का जाप करते और उसके साथ ही एक कमल का पुष्प शिव जी को अर्पित किया करते थे। इसी प्रकार वह प्रतिदिन जाप करने के साथ भगवान शिव के एक को एक कमल का पुष्प अर्पित करते रहते थे। लेकिन एक दिन भगवान शिव ने एक लीला दिखाई, जिसके कारण भगवान विष्णु का एक पुष्प कम पड़ गया, जिसके बाद भगवान विष्णु जी ने अपना एक नेत्र निकाल करके भगवान शिव को अर्पित कर दिया। विष्णु जी की ऐसी भक्ति और त्याग की भावना को देखकर भगवान शिव अत्यंत ही प्रसन्न हो गए और भगवान शिव ने उन्हें सुदर्शन चक्र प्रदान किया और यह बोले, आपने मैं स्वरूप का स्मरण करके सहस्त्रनाम का जाप किया है, आपकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हों और जो भी सुदर्शन चक्र मैंने आपको दिया है वह हमेशा आपको भय मुक्त रखेगा। इस तरह से भगवान विष्णु ने भगवान शिव के 1008 नामों के द्वारा भगवान शिव को अत्यंत ही प्रसन्न किया था। यदि आप 1008 फूल कमल के फूल से जो है भगवान शिव का पूजा करते हैं तो कहते हैं कि इसके रिजल्ट आपको शीघ्र ही देखने को मिलते हैं। आप सिर्फ फूलों से जो है भगवान शिव की पूजा ही नहीं, यदि आप चाहें तो आप यज्ञ भी कर सकते हैं भगवान शिव के 1008 नामों का। ऐसा कहते हैं भगवान शिव ज़रूर ही उसको स्वप्न में उस व्यक्ति को दर्शन देते हैं जो भी इस तरीके से 1008 प्रतिदिन भगवान शिव की भक्ति करता है पूर्ण श्रद्धा से और इन नामों का जाप करता है। यदि आपको अटूट लक्ष्मी की प्राप्ति चाहिए या कहते हैं कि आपको अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति चाहिए हो तो कमल गट्टे के जो फूल के जो कमल गट्टा होता है उससे आपको शुद्ध घी से जो है लेना है और उससे हवन करना है। उससे जो कमल गट्टे के रहता है उससे घी लेकर के हवन में आहुति डालना है। इस प्रकार से यदि आप हवन करते हैं, एक एक फूल का जो कमल गट्टा होता है उसको आप घी में डुबो करके आहुति दीजिए इन 1008 नामों के साथ, तो ऐसा कहा जाता है कि उसके घर में अखंड लक्ष्मी की उसको प्राप्ति होती है। अखंड लक्ष्मी का मतलब है कि जब तक उसके पुत्र पौत्र इस धरती पर रहते हैं उनके जो परिवार में कभी भी धन की कमी उसको महसूस नहीं होती है, ना ही उसके मान सम्मान में कभी कोई कमी रहती है। उसका जो धन है वो दिन प्रतिदिन बढ़ता ही चला जाता है। तो यदि आप चाहते हैं कि आपको असीम और अखंड संपत्ति की प्राप्ति हो तो इस प्रकार से नामों का जाप करते हुए आपको कमल गट्टे के फूलों से हवन में आहुतियाँ ज़रूर डालना चाहिए। और यदि ये कार्य आप महाशिवरात्रि या सावन के महीने में करते हैं तो इसका दुगना और अनंत गुना फल आपको प्राप्त होता है। तो ये थी मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन शिव सहस्त्र नाम के बारे में। ये बहुत ही शक्तिशाली और पावरफुल मंत्र भी माना जाता है। आप सबको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अभी के लिए आप सभी लोगों को हर हर महादेव और जय सिया राम। अगर आप भी मेरी तरह भगवान शिव के भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर से लिखिएगा। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।